IVF transfer के बाद में क्या मैं सीढ़ी चढ़ सकती हूँ, क्या मैं झुक सकती हूँ, क्या मैं एक्सरसाइज कर सकती हूँ, तीन दिन बाद क्या मैं सास के लिए खाना बना सकती हूँ? इतने सारे सवाल, और इन सब सवालों को आज इस वीडियो में आपको जवाब दूंगा। I am going to tell you what all you need to do as precautions after an embryo transfer. एक embryo transfer के बाद में आपको प्रिकॉशंस क्या-क्या लेनी है। मैं dr.Sunil Jindal, Jindal Hospital से रिप्रोडक्टिव मेडिसिन स्पेशलिस्ट हूँ। 6000 से ज़्यादा बेबीज़ को अब तक पैदा कर चुके हैं। सबसे ज़्यादा खुशी हमको आपको baby देने में आती है। इस वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, बहुत मेहनत से बनाई है। I would love it if you do it. और एंड तक देखिएगा, क्योंकि एंड में एक टिप दूंगा जो सबसे इम्पॉर्टेंट आपके लिए रहेगी। तो क्या-क्या चीज़ें आपको करनी है, तो मैं आपको पांच चीज़ें बताऊंगा जो आपको करनी है और तीन चीज़ बताऊंगा जो आपको नहीं करनी। तो जो पांच चीज़ें आपको करनी है उनमें पहली चीज़ है कि थोड़ी सी मौज ले लीजिए, पैम्पर योरसेल्फ। देखिए ऐसा है, रेस्ट कीजिए, कोई बहुत ज़रूरी है नहीं, पर रेस्ट कीजिए और जो चीज़ें आपको करने में अच्छा लगता है वो कीजिए। स्ट्रेस से फ्री रहने का एक बहुत अच्छा तरीका होता है। हर समय लेटना ज़रूरी नहीं है, पर थोड़ा रेस्ट अवश्य कीजिए। और ये एक ऐसा टाइम होता है जहाँ सब आपको पैम्पर करना चाहते हैं, तो हस्बैंड से कुछ काम करा लीजिए, घर में जो लोग हैं उनसे कुछ काम करा लीजिए और थोड़ी मौज ले लीजिए। So first thing is pamper yourself. The second thing is keep taking your medication. देखिए टेस्ट ट्यूब baby के अंदर जब हम ट्रांसफ़र करते हैं, जो उसके बाद आपको दवा देते हैं, वो दवा बच्चे को आगे चिपका के बढ़ाने के लिए होती है, जिसमें कुछ प्रोजेस्टेरोन्स होते हैं, कुछ रखने की दवा होती है, इंजेक्शन होते हैं, खाने की टैबलेट्स होती हैं। टाइम पर ये अवश्य लें। तो second thing is keep and take your medication. अब इसके दौरान में कुछ चीज़ें हो सकती हैं, किसी को स्पॉटिंग होती है फिर भी प्रेग्नेंट होते हैं, किसी को क्रैम्प्स होते हैं फिर भी प्रेग्नेंट होते हैं। कोई साइन एंड सिम्टम pregnancy होने का या नहीं होने का नहीं होता, इसलिए ज़्यादा टेंशन इस बात की मत बनाइए। तीसरी चीज़ है ईट अ हेल्दी डाइट। देखिए डाइट बड़ी इंपॉर्टेंट है। डाइट के अंदर सब्जियां, हरी सब्जियां, फ्रूट्स, हर तरह के फ्रूट्स, साथ में कुछ खाने जिनमें प्रोटीन होता है, विटामिन बी होता है, जिनके अंदर आयरन होता है, ये सब हेल्दी फूड्स हैं जिनकी एक वीडियो भी मैंने बनाई हुई है। ये सब हेल्दी फूड्स लीजिए, चिकनाई युक्त तली हुई चीज़ें मत लीजिए। डेली फॉलिक एसिड लीजिए, बड़ा ज़रूरी है। और कुछ एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं, एंटीऑक्सीडेंट्स वो होते हैं जो चारों ओर का पोल्यूशन होता है इससे हमें बचाते हैं, ये अवश्य लीजिए।
आ, एक चीज़ का ध्यान रखिए, आजकल बहुत रिसर्च चल रही है, ये पांचवी चीज़ बता रहा हूँ आपको मैं, बहुत रिसर्च चल रही है एंडोक्राइन डिसरप्टिंग केमिकल्स पे। ये वो केमिकल्स होते हैं जो प्लास्टिक्स में होते हैं, जो तरह तरह के टिन्स में होते हैं, जो प्रोसेस्ड फूड्स में होते हैं। ये सारे केमिकल्स मिलके आपके हार्मोनल प्रोफाइल को ख़राब करते हैं। तो इस दौरान में आपको कोशिश करना है कि प्लास्टिक्स की तरह तरह की चीज़ों से दूर रहें और कोई भी पोल्यूशन जिसमें या कोई भी खाने में जिसमें मिलावट हो सकती है उसे अवॉइड करें। तो ये सब तो वो चीज़ें हैं जो मैंने आपसे कहा कि आपको करनी है, पर क्या-क्या चीज़ें नहीं करनी। अब एक क्वेश्चन आता है सबसे पहला, इस दौरान में क्या मैं सहवास कर सकती हूँ? तो समझिए, इस दौरान में अगर ना करें तो बेहतर रहेगा। वैसे तो बहुत सारी स्टडीज़ ये कहती हैं कि बाहरी सहवास किया जा सकता है, किंतु कभी-कभी होता क्या है कि अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हुई हो तो आप सहवास को ब्लेम करने लगते हैं। तो इस टाइम पर सहवास ना किया जाए तो बेहतर है। दूसरी चीज़, हर रोज़ प्रेगनेंसी टेस्ट करने से baby नहीं होता। जब 14-15 दिन बीतते हैं तब बीटा एचसीजी का आराम से टेस्ट कराइए। बिल्कुल भी ये मत सोचिए कि जल्दी टेस्ट कराने से कोई फ़ायदा होगा। तीसरी चीज़, अगर आपको पेट में फूल रहा है, आपको उल्टी आ रही है, आपको दर्द हो रहा है, वॉमिटिंग हो रहा है, डायरिया हो रहा है, तो इसे इग्नोर मत कीजिए, इमीडिएटली डॉक्टर को संपर्क करें। ये सब चीज़ें मैंने आपको बताई, पांच चीज़ जो आपको करनी है, तीन चीज़ जो आपको नहीं करनी है, पर जो आखिरी चीज़ बोनस टिप दे रहा हूँ, जो मैंने कहा था आपको बताऊंगा, स्ट्रेस मत करिए। स्ट्रेस कॉर्टिसोल बढ़ाता है और कॉर्टिसोल एक ऐसी चीज़ होती है जो यूट्रस को कॉन्ट्रैक्शन देता है। ये देखा गया है कि जब जब स्ट्रेस ज़्यादा होता है तो pregnancy का चांस कम हो सकता है। आप कहेंगे साहब स्ट्रेस तो आता है, क्या करें? जितनी चीज़ें अच्छी लगती हैं वो महसूस कीजिए और सोचिए baby के साथ कितना अच्छा लगेगा। जब भी आप अच्छे विचार रखेंगे, पॉजिटिव विचार रखेंगे, तो रिजल्ट भी पॉजिटिव आएगा। तो आखिर में आपको एक शेर सुनाता हूँ, राहत इंदौरी साहब का बहुत बड़ा फ़ैन रहा हूँ उनका। तो ये सब IVF के पेशेंट्स जिनके ट्रांसफ़र हुए हैं उनके लिए है कि रख हौसला, रख हौसला, वो मंज़र भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा। थक कर ना बैठे मंजिल के मुसाफिर, मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। All the best to all of you and I can tell you one thing, अगर आप लगे रहे, each one of you is going to have the most valuable possession of life, your baby. I love to do this work and I really wish you all the best. Hope you all have a baby. Like and subscribe this video. I would love it. Keep on seeing the next video. Thank you very much.